दोश्तों नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर केके आज आपको ऐसा नुश्का बताने जा रहा हूँ जिसे आप आजमा करके 350 रोगों को काबू में कर सकते हैं और आप अपने जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं आप खुद स्वश्त रह सकते हैं अपने परिवार को स्वास्त रख सकते हैं अपने फैमली अपने आसपरोस अपने गाउं वाले को सबको आप खुशाल रख सकते हैं और एक रूपिया आपका खर्च भी नहीं होगा आप सुच रहें कि डॉक्टर साहब ये क्या बताने जा रहा हैं जी मैं सही बताने जा रहा हूं सिर्फ 15 मिनट का परियोग 350 असाध्य रोगों का काल है चाहे कैंसर हो या गटिये चाहे किड्नी फेल हो या लीवर सबका एक अद्भुत उपाए आजकल की ब्यस्त जीवन सहले मनुस्थ समय का अभाव है अनियमीत खान पान के चलते रोगों से लगने की परतितों तक छंता दिनों दिन घटती जा रही है मगर हम यदि जरा भी अपने अनमोल सहरी के लिए ध्यान दे और नियमीत दिन चल्या से सिर्फ 15 निट का समय निकाल कर इस परियोग को कर लें तो कई बीमारियों से निजात मिल सकती है जो स्वास्त लोग है उन्हें भी डॉक्टर का मुह नहीं देखना परेगा क्योंकि जीवन का सुख निरोगी काया में है सुखी ब्यक्ति जिसका पुत्र अग्यकारी है जिसकी पत्नी सदाचार्नी है जीवन और मरन के बीच जूचते रोगियों के परतदीन चार बड़े गिलास भरकर जीवारों का रस दिया जाता है जीवन की आसा ही जिन रोगियों को छोड़ दे उन रोगियों को भी तीन दिन या उससे भी कम समय में चमतकारी लाब होते देखा गया है जुवारे के रस से रोगी को जब इतना लाब होता है तब निरोगी ब्यक्ति तो कितना अधिक लाब होगा तो अगर आप अपने जीवन को निरोग बनाना चाहते हैं तो हमारी पोश्ट को ध्यान दे पुरवक से सुने आपका है तो आज ही मीचे लिखे जो मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूँ उसे आप हजमा करके कैंसर जैसे रोगों को भी काबू में कर सकते हैं गेहूं के ज्वारे का उप्योग गेहूं जो आप रोटी बनाते हैं आटा जिसका निकलता है उस गेहूं को आप अंकुरित होने दीजिए कम से कम 6-7 इंच तक जब बड़ा हो जाए इसे आप अपने घर में भी लगा सकते हैं ध्यान रहे किसी प्लास्टिक के गमले में न लगाए आप थोरा थोरा गहूं को लगाते जाए और जब ये 5-6 इंच तक हो जाए उसको काट करके जूस बना करके आप इसका उप्योग करें छो प्राप्त एक अनुपाम हेट है शरीर के आरोग्यार्थ यह रस इतना उप्योगी सिध्ध हुआ है कि बिदेशी बेग्यानिकों ने इसे हरा लगू ग्रीन ब्लॉड का करव सम्मानित किया है डाक्टर एन बिंगमोर नामा के गिदेशी महिला न गेहु के कोमल जवरों के रस से अनेक असाद धह रोगों को मीटाने के सफल परियोग किये उप्रोप्त जवरों के रस द्वरा उप्चार से 350 से अधिक रोग मीटाने के आश्चरजनक परिनाम देखने में आये है जीवन बनस्वत्ति सास्त्रमिया प्रयोग बहुत मुल्लेवान है गेहुँ जवरों के रस में होने वाले उन्मुलन की एक चित्र सक्ति विद्ध्यवान है सरीर के लिए एक सक्तिसाली टॉनिक है जिसके प्राकिर्तिक रूप से कार्गोहाइड्रेट आदी सभी बिटामिन छार एवां श्रेष्ट प्रोटीन उपस्तित है इसके सिवन से असंखे लोगों को विभीन प्रकार के रोगों से मुक्ति मिली गए केंसर, मुत्रासे की पत्र, हिर्दे रोग, लीवर, डाइपकीज, पायरिया एवं दाप के अनरोग, पिलिया, लकवा, दमा, पेट, दुखना, पाचन किया के दुरुबलता, अपच, गैस, बिटामिन, ए, बी, आधिके, अभाव, पन्न, रोग, जरों के सुजन, गठिया संधी, योथ, किट्नी, एलर्जी, संबंदी, बारह, बर्स, पुराने रोग, आँखों का दुर्बल, केशों का स्वेट होकर जढ़ जाना, चोट लगे घाओ, ताथा जली, तवचा, संबंदी, सभी रोग, हजार रोगियों, निरोगियों ने भी अपनी दैनिक खुराको से किसी परकार के हेरा-फेर किये, गेहु के जोरों से, रष से बहुत थूरे समय में चमतकारी कि लापत किये हैं, यह अपना अनुभव बताते हैं कि जोरों के रष से आख दात, और केश को बहुत लापत हुझता है, कब जी मीड जाती है, अत्यधिक आलजशक्ती आती है थका नहीं होता, गेहूं के ज्वर उगाने की भीधी, मैं आपको जो बता रहा हूं, इसी आप ध्यान दीजिए, आप मिट्टी के नए खब पर कुंडे या सकोरे लें, उनमें खाद मिली मिट्टी लें, रसाइनी खाद के उपयोग बिल्कुल न करें, पहले दिन एक कुंड कुंडों को चाया में रखें, सुरी की धुब कुंडों को अधिक या सीधी न लगा पाए, इसका ध्यान रखें, इस परकार दुसरे दिन दुसरा कुंडे या मिट्टी के खब पर बोएं, और परती दिन एक बढ़ाते हुए, नवे दिन नवा कुंडा बोएं, सभी कुंडे में उगे यहु काटकर उपयोग में, खाली हो चुके कुंडे में फिर से यहु उगा दे, इसी परकार दुसरा दिन, तिसरे दिन करके चक्र लगाते जाएं, इस परकार प्रकिया से भूलकर ही प्लाश्टिक के बर्तुर का परियोग कदापी ना करें, परतिये कु प्रतु प्रातव अत्वा सामयकाल का मंद ताप लगे एसे अस्थान में कुण्डों को रखें। समन्यता आठ दस दिन गेहु के ज्वारों में पांच से साथ इंच तक उचे हो जाए एसे ज्वरों को अधिक से अधिक गुण होते हैं। ज्वारों का रस बनाने की बिधी। जब समय अनुकूल हो तो भी ज्वरे काटे, काटते ही तुरंत धो डाले, धोते हैं उन्हें कूटे, कूटते हैं उन्हें कपरे में छालने। इस परकार उसी परकार को तीन बार कूट कर रस निकलने के अधिकारिक रस पराप्त होगा। चत्नी बनाने अत्वा रस निकालने के मसीन आधी से भी रस निकाला जा सकता है। रस को निकालने के बाद बिलंब किये बिना तुरंत ही उसे धीरे-धीरे पिये। किसी सब के अनिवाज कारण से अतिरिक्त एक छण भी उसको पढ़ाना रहने दे। कारण की उसका गून परतिछन घंट में लगता है। और तीन घंटे में तो उसमें से पोसक तत्व ही नष्ट हो जाता है। प्राता काल खाली पेट यह रस पीने से अधिक लाग होता है। दीन में किसी भी समय ज़रों का रस पिया जा सकता है। परतु रस लेने के अधा घंटे पहले, लेने के अधे घंटे बाद पक कुछ भी खाना पिना नहीं चाहिए। आरव में करियों को तो ये रस पीने के बाद उल्टी हो आती है, अत्वा सर्दी हो जाती है, परन्तु इससे घवराना नहीं चाहिए। सरीर में कितने ही वीश एकतिरित हो चुके हैं, यह परतिक्रिया इतनी इसकी निसानी है। सर्दी दस्त अत्वा उल्टी होने से सरीर में एकतिरित हुए वीश निकल जाएंगे। जाड़ों का रस निकालते समय मधु अद्रक नगर बेल के पान खाने के पान भी डाले जा सकते हैं। इससे स्वाद और गुन का बर्धन होगा और उपकाई नहीं आएगी। विशेष्टा यह बाद ध्यान में रख ले। जाड़ों के रस में नमक था निम्मू का रस कदापी नडाले। रस निकालने की सुगिःचा नँव हो तो ज्वारे चवाकर भी खाया जा सकते हैं। उगाने पर सद्याव सुलव है, गरीबी के गरीब यक्ति इस उप्योग करके अपना खोया स्वास्त फिर से प्राप्त कर सकता है, गरीबों के यह यह इस्वरिया इसी बाद है, नौजात सीसु से लेकर घर के छोटे बड़े अलावा ब्रीद सभी ज्वारे के रस का सेवन कर सकते हैं, नौजात सीसु प्रति दिन पांच भून दी जा सकते हैं, ज्वारे के रस में लगवं समझत छार और विटामिन उपलब्ध है, इसी कारण से सरीर में जो कुछ भी अभाव हो, उसकी पूर्ती ज्वार से रस द्वारा अर्श्चेजनक रूप से की जाती है, इसक मुखले हो चुके सरीर को मात्र तीन सब्ता में ही ताजा अस्फूर्ति सीर यों तरावरदार बना दो, ज्वारों के रस के सेवन के परियोग किये गए हैं, कैंसर जैसे असाध्य रोग मीटे हैं, सरीर तामरवर्णी और पूष्ट होते पाए गए हैं, दोस्तों तो ही रह आपके गउहूं के छोटे-छोटे अंकुरित हुए पौधों से असाध्य रोग को आप मिटा सकते हैं, यों को बढ़ा सकते हैं, सरीर में तीन सो पचास रोगों के लिए सिर्थ एक गउहूं की करची बाली को आप चाहे जिस तरह से हो आप उज़ करिए और देखिए आप आपका खाया प्रट हो जाता है, आपके शरीर में कोई बीमारी ही नहीं रहेगी, शरीर में 20 जो भी बना हुआ होगा निकल जाएगा, तो दोस्तों बहुत अच्छा लगा आपने मुझे सुना, आप मुझे पसंद करते हैं, तो बस इजाज़त दिए डप्टर केके को, मेरी कामना है, नमस्कार, इजाज़त दिजिए, दोस्तों, थेंक यू,